दोस्तों आप भी अपनी बाइक से परेशान हो कि बाइक का इंजन बहुत ज़्यादा हीट होता है, हमारे पास है Apache RTR 180 2V। दोस्तों ये अपाची में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है हीटिंग की, वो भी 2V engine में। 4V में तो ठंडा करने का एक आता है। तो 2V की बात करेंगे कि ये कैसे ठंडा रहेगा इंजन, क्या क्या हमारे में प्रॉब्लम हो सकती है बाइक में जो गर्म होता है इंजन, हीट चलता है। हमें सबसे पहले देखना क्या है, हमें ये देखना है बाइक का जो इंजन ऑयल है हम कौन सा डाल रहे हैं। आपको क्या डालना है, कोई ऐसा इंजन नहीं डालना, ऐसा ऑयल नहीं डालना जो सौ सीसी की बाइक पे भी चलता हो, जो कोई सी भी प्लेटिना स्प्लेंडर का भाई वो इसमें नहीं चलेगा, इसमें चलेगा बढ़िया मोबिल। ये समझ लो बीस चालीस कैस्ट्रॉल मोटुल ये जो भी डालें, एक्सपायरी डेट एक बार देख के डाल लें, क्योंकि अगर एक्सपायर होगा तो उसका कोई जो ठंडा करने का काम होगा वो तो ख़त्म हो जाएगा। जो दूसरी चीज़ है दोस्तों, हमारा जो इतना इंजन है ये तो कम हीट होता है, ये बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है दो चार पाँच मिनट में। अब होता है क्या, आपकी जो चैन है ये वाली, ये बहुत ज़्यादा किसी किसी की जाम होती है, किसी किसी की टाइट होती है, आप देखते ही नहीं हो कि भाई कितनी है क्या है। उसकी वजह से भी इस पर इंजन पे लोड पड़ता है, क्योंकि पहिया चलता है जाम। आपको दूसरी चीज़ क्या करनी है इंजन के अंदर ही दोस्तों, ये चीज़ देख रहे हो आप अपाची में, ये पाइप दोस्तों, इस पाइप का काम है मोबिल को ठंडा रखना। अब हर दूसरी तीसरी सर्विस पे आपको क्या करवाना है, ये पाइप खुलवाने, इसमें कोई भारी काम नहीं है दोस्तों। आप जिसे सर्विस करवाते होंगे उससे कह सकते हो, एक ये बोल्ट, एक ये बोल्ट और एक यहाँ पे बोल्ट है सेल्फ के मोटर के पास, कि भाई ये खोल के इसको एक बार साफ़ कर दो। क्योंकि होता क्या है, इसके अंदर जो ऑयल ये फ़िल्टर होता है, एक ऑयल फ़िल्टर, इसके प्रोसेस प्रेशर से ही सब में मोबिल घूमता है। अब ये अगर जो दोस्तों जाम हो जाती है, ये क्या होती है, जाम हो जाती है तो मोबिल घूमना हो जाता है बंद, क्योंकि मोबिल को ठंडा करना बस इसी का ही काम है। क्योंकि मोबिल यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, फिर ठंडा करने का क्या दोस्तों, सब जगह मोबिल जाता भी इसी से ही है, पूरे हेड में इसी से ही मोबिल जाता है। अब यहाँ पर अगर मोबिल इस हेड से नहीं जाएगा तो दोस्तों गर्म तो ये होगा होगा। आपको ये भी साफ़ कराना है, इसमें कोई ज़्यादा वो नहीं है। अगर ये पाइप साफ़ हो जाएगा, प्रेशर से साफ़ हो जाएगा, पेट्रोल से साफ़ हो जाएगा, किसी भी चीज़ से आप साफ़ कर सकते हो। ये भी वीडियो आएगी पाइप ये कैसे साफ़ हो सकता है। फिर दोस्तों तीसरी चीज़ है आपके जो ब्रक्सूल है, कभी कभी ऐसे होते हैं जाम हो जाते हैं, ये पहिया जाम चलने लगता है, ये ब्रक्सूल लग के चलते हैं, कभी कभी ऐसा हो जाता है तो आपको पता नहीं चलता, पर बाइक को लोड पड़ता है तो इंजन जब भी गर्म होता है, एवरेज भी डाउन होता है। तो ये चीज़ भी अपने आप पहिए कभी कभी घुमा के देख लो कि हाँ हमारा सब कुछ फ्री चल रहा है नहीं चल रहा है। और ये जो इसका टायर का प्रेशर है ये भी आप चेक कर लेना। और मोबिल की जो काउंटिंग है, जैसे मोबिल हमारे में अभी कितना है कितना नहीं है, ये भी चेक करते रहना है। जैसे 2000 किलोमीटर पे एक किलो, एक हज़ार किलोमीटर पे अपना इंजन ऑयल निकलवाना और देख लेना कितना है। अगर मोबिल कम है तो भी गाड़ी हिट होगी होगी।
दोस्तों एक चीज़ और है, आपको ये जो ऑयल फ़िल्टर है ये भी आपको हर सर्विस में चेंज कराना है। काफ़ी बार ऐसा होता है कि कुछ जो होते हैं वो नहीं चेंज कराते हैं कि हमारा ठीक है ऐसी डाल दो। ये खाली बीस पच्चीस रुपये का आता है, ये आपको हर बार चेंज कराना है। एक इसका फ़िल्टर होता है वो भी पचास या साठ रुपये का आता है, अच्छी कंपनी का, टी वी एस से शोरूम से ही, वो भी आपको हर बार चेंज करना है, क्योंकि अगर उसे चेंज नहीं करोगे वो जाम हो जाएगा तो गाड़ी आपकी बहुत दब दब के चलेगी, क्योंकि ऑक्सीजन ही बाइक को पूरी नहीं मिलेगी। दोस्तों मैंने आपको पूरे कारण बता दिए कि बाइक का जो इंजन है वो हिट क्यों होता है, किस कारण से हम इसको फिर ठंडा कर सकते हैं और हिट होता भी क्यों है। तो वैसे टू बी में ये हीटिंग की प्रॉब्लम तो है ही, पर कुछ हद तक हम इसको कम कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको कुछ ट्रिक ट्रिक बताई है। वैसे इसमें वाइब्रेशन और दूसरी चीज़ हीटिंग, ये तो भाई है, ये तो ख़त्म तो नहीं होंगी पर काफ़ी हद तक कम हो सकती हैं। जो मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मैंने मेरा हीट बहुत होता था इंजन, तो मैंने ये चीज़ें करी। मोबिल कैस्ट्रोल का डाल रहा हूँ मैं इस टाइम, पावर वन का अल्टीमेट, जो कुछ छः सौ रुपये का डब्बा होता है वन लीटर का। तो दोस्तों मैं वन लीटर का इसमें डब्बा इसीलिए डाल रहा हूँ क्योंकि इसकी जो स्मूथनेस है वो काफ़ी अच्छी हो गई और Heating Problem बहुत अच्छी हो गई। और जिससे मैंने ये बाइक ली थी उसने यही सबसे ज़्यादा मिस्टेक कर रखी थी इस बाइक में कि मैं आपको फिर दिखा देता हूँ। भाई ये जो एक पाइप है उसने कभी भी किसी भी सर्विस वाले से ये नहीं खुलवाया था। ये क्या था, ये पूरा जाम पड़ा था। ये यहाँ से यहाँ तक, इसमें क्या होता है, ये वाला फ़िल्टर है, इसका ऑयल इसमें जाता है, इसका फिर इससे इधर जाता है, इधर से फिर इधर जाता है हेड में। भाई उसने कभी भी ये साफ़ नहीं करवाया, ये पूरा यहाँ से जाम पड़ा था। ये एक इसका पूरा कॉर्नर है, ये ये पूरा ज्वाइंट यहाँ से पूरा जाम पड़ा था। तो यहाँ से जब यहाँ भी नहीं जाएगा मोबिल, इधर भी नहीं जाएगा, तो दोस्तों जब मोबिल ही नहीं जाएगा इधर, खाली एक यहाँ पे एक फिरकनी सी होती है जो मोबिल फेंकती है हेड के ऊपर, ऐसे जाता है अंदर से पिस्टन से या टाइमिंग चैन से जो जाता है वहीं तक यहाँ पे टैपिडो पे पहुँच रहा था। इस वजह से इंजन बहुत हीट हो रहा था। तो दोस्तों जब मैंने ये खुलवाया, मैंने खुद सर्विस सेंटर पे बातचीत करी, तो उन्होंने कहा दोस्तों कि भाइयों ये चीज़ भी होती है, ये चीज़ भी बहुत मान्यता है इस चीज़ की जो आपको ये दिख रही है। अगर इसको नहीं खुलवाओगे पता ही नहीं चलेगा, मोबिल चल रहा है हेड में नहीं पहुंचा। तो बस दोस्तों, क्योंकि मोबिल जब ऊपर नीचे घूमेगा तो ठंडा भी होगा मोबिल, समझ रहे हो ना। जब यहाँ आएगा, यहाँ से मोबिल यहाँ तक जाएगा तो ठंडा भी होगा, जब पूरा सलकर सलकर घूमता रहेगा, इंजन को भी ठंडा रखेगा और दोस्तों ये भी पूरा ठंडा रहेगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब भी करना।
और अपाची में या किसी भी बाइक के लिए भी आप आएंगे, चैनल अभी नया नया है, नया स्टार्ट करा है दोस्तों, जो भी हम वीडियो बना रहे हैं हम एक अपना एक्सपीरियंस बता रहे हैं आपको कि किस तरह से समस्या आती हैं, किस तरह से समस्या का समाधान हम कर सकते हैं। कोई वैसी वीडियो नहीं बनाने की, खाली बस एक वीडियो बनानी है जो एक्सपीरियंस हमारा खुद का है कि हाँ ऐसे समाधान हो सकता है, वैसे हम तुम्हें बता रहे हैं। वो दोस्तों एक चीज़ बताना हम भूल गए, जब मैं अब बता रहा हूँ वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो टायर का साइज़ है ना वो दोस्तों सही रखें, मतलब ऐसा नहीं है कि आप 110 तक डाल सकते हैं, पीछे आपने डाला 120 30, तो दोस्तों इंजन पे लोड पड़ेगा, हीटिंग की तो देखो जब भी होगा। ऐसा हुआ था एक बाइक में कि Engine Heating बहुत था, उसमें क्या था सब चीज़ अच्छी थी, बाइक का जो एक मेंटेनेंस होता शेड्यूल सब अच्छा था, पर उसका टायर 120 130 था पिछला वाला, तो इस वजह से उसकी गाड़ी माइलेज और Heating Problem कर रही थी। अगला वाला भी उसने 100 करवा रखा था 100 का, तो इसलिए भी उसकी बाइक हीट हो रही थी। तो आप 110 का पिछला डालें और 90 या 100 का अगला डाल लें। वैसे 2V bike है तो 2V में तो दोस्तों ना ही डालें 100 का, 90 का ही डालें, और टायर भी अच्छा क्वालिटी का ही डालें, इसमें गुड्डी वगैरह अच्छी हो, आप देख सकते हो। और सलेंसर भी एक बार अगर हो सके आपके पास ये सुविधा हो कि सलेंसर साफ़ हो जाए। सलेंसर साफ़ वैसे बहुत कम से अब नहीं होते हैं, पर हम करा लेते हैं। गैस वेल्डिंग वाले से यहाँ से कट जाता है सलेंसर, और ये होता क्या है, कटने के बाद भाई प्रेशर से साफ़ हो जाता है। इसमें एक आग लगती है, पेट्रोल डालने के बाद इसमें आग लग जाती है और हवा वाले प्रेशर से साफ़ हो जाता है, क्योंकि इसको फिर खुली हवा मिल जाती है। यहाँ से जो हेड में से धुआं निकल रहा है वो फिर पूरा साफ़ जाता है। इस वजह से भी इंजन हमारा काफ़ी ठंडा रहता है। इसमें कोई देख सकते हो आप, कोई वो नहीं है जो फोर वी में आता है कूलेंट, इसमें कोई ऐसा कूलेंट नहीं है, बस इसमें एक ही पाइप है, इसकी उस पर ठंडा रहता है ये। दोस्तों वीडियो करते हैं एंड, किसी और वीडियो में मिलते हैं।